Friend welcome to new video. मैं VickyBarthwal और आज की वीडियो में बात करेंगे KTM RC 200 की। इस वीडियो में देखेंगे क्या क्या स्पेसिफिकेशन है इसके, क्या प्राइस है, कितने कलर स्कीम में आती है और क्या क्या चेंजेस हुए हैं इसमें 2022 में। साथ ही साथ बात करेंगे इसके कंपटीटर बाइक की, कौन सी कंपटीटर बाइक है इसकी अभी मार्केट में। वीडियो को शुरू करने से पहले आपसे आपके भाई की एक रिक्वेस्ट है कि आप अगर मेरे चैनल में फर्स्ट टाइम आए हैं तो प्लीज़ मेरे सपोर्ट के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दें रेड कलर का बटन दबा के। बात करें सबसे पहले इसके प्राइस की, तो इसका प्राइस जो है नोएडा उत्तर प्रदेश में वो है दो लाख अड़तीस हज़ार चार सौ साठ रुपये ऑन रोड। आपके स्टेट में ये ऑन रोड प्राइस अलग भी हो सकता है, वहाँ के जो आरटीओ वगैरह टैक्स होते हैं उसके हिसाब से। इसके दो कलर ऑप्शन अवेलेबल हैं, एक है डार्क गैलीवानो और दूसरा है सिल्वर मेटेलिक। ये जो सामने आपके है, ये है जो है वीडियो में, ये है डार्क गैलीवानो इसका कलर है। दोनों ही कलर काफ़ी अच्छे हैं, काफ़ी हॉट सेलिंग है। KTM RC 200 जो है पिछले आठ साल से सेम डिज़ाइन लुक में आ रही थी कंपनी ने, लेकिन इसको अब इसका लुक और डिज़ाइन चेंज किया है। कुछ लोगों को इसका नया लुक और डिज़ाइन पसंद आ रहा है तो कुछ लोगों को नहीं आ रहा है। आप कमेंट करके बताएँ कि आपको पुरानी आर सी टू हंड्रेड पसंद थी कि ये वाली। अगर मैं अपनी बात बताऊँ तो आप वीडियो और फ़ोटोज़ में तो आपको ये क्या पता पसंद ना आए, लेकिन आप रियल में जब उसको शोरूम में जाकर देखेंगे तो मैं डेफिनेटली बोल सकता हूँ कि ये बाइक पहली बाइक से ज़्यादा एग्रेसिव और देखने में अच्छी है। इसमें कंपनी ने सिटिंग पोस्चर में भी और सिटिंग मटेरियल में भी अच्छा काम किया, जिससे कि जो पहले सिटिंग में कुशनिंग नहीं थी, बैठने में बड़ी प्रॉब्लम होती थी, वो कंपनी ने कम करने की पूरी कोशिश करी है और वो कहीं ना कहीं कम भी करी है। सबसे पहले बात करते हैं फ्रंट से। फ्रंट में आपको एलईडी हेडलाइट मिल जाती है लो बीम हाई बीम के साथ। वहीं इंडिकेटर्स पहले साइड मिरर में आते थे, लेकिन अब फेयरिंग में ही साइड में दे दिए हैं। फेयरिंग सामने से पूरी पूरी ट्रांसपेरेंट है, बड़ी सी विंडशील्ड है वाइट कलर की, और फेयरिंग पहले से बिल्कुल एकदम चेंज कर दी है। नीचे यहाँ पे नंबर प्लेट लगाने की जगह दे रखी है और जो मडगार्ड है ब्लैक ग्लॉसी कलर में है और जो इसके व्हील्स हैं वो आपके ऑरेंज कलर में है, जो कि KTM की एक पहचान भी है। वही बात कर लेते हैं इसकी ब्रेक व्हील एंड सस्पेंशन की। तो कंपनी ने सेफ्टी को देखते हुए इसमें ड्यूल चैनल एबीएस दे रखे हैं। फ्रंट में डिस्क है जिसका साइज़ आपको 320 mm का दे रखा है और रियर का जो डिस्क है उसका साइज़ 230 mm का है। फ्रंट में फोर पिस्टन कैलिपर दे रखे हैं और आपके रियर में वन पिस्टन कैलिपर है। बोथ साइड आपके ऑरेंज कलर के हैं और जो डिस्क का डिज़ाइन है वो इस बार कंपनी ने बिल्कुल चेंज कर दिया है। बात करते हैं इसके टायर की, तो ट्यूबलेस टायर है और इसमें फ्रंट में W P apex forty three के सॉकर्स हैं और रियर में W P apex mono shock के। KTM की मैं एक बात बता दूं कि KTM अपने सॉकर्स जो होती है वो खुद मैन्युफैक्चर करती है, इसीलिए जो उसके सॉकर्स होते हैं वो काफ़ी अच्छे होते हैं, काफ़ी कंफर्टेबल होते हैं। आप अगर गड्ढे वगैरह में भी चलाएँ तो पता नहीं चलता है। साइड फेयरिंग कुछ इस तरीके की है, साइड में ग्राफिक्स इस तरीके का है। आर सी टू हंड्रेड की स्टिकरिंग है और KTM की बड़ी सी स्टिकरिंग दे रखी है कंपनी ने। अब बात कर लेते हैं इसके पावर परफॉर्मेंस की। तो इसमें आपको 200 सीसी का इंजन मिलता है जो कि मैक्सिमम पावर देता है twenty five five point four B H P की और मैक्सिमम टॉर्क देता है नाइनटीन पॉइंट फाइव न्यूटन मीटर का। Single cylinder liquid cooled engine है, छः गियर हैं बाइक में।
एक पहले नीचे को और पाँच ऊपर को गियर हैं। तेरह पॉइंट सात लीटर का टैंक है, डेढ़ लीटर इसमें रिजर्व रहता है। और एवरेज की बात करूँ तो तीस इकतीस की एवरेज आराम से बाइक दे देती है। मैंने ऑनर से भी पूछा है। टैंक कुछ इस तरीके का है, इसमें ऑरेंज और ब्लैक डिज़ाइन कलर कॉम्बिनेशन में। रियर लुक, रियर के मोनोशॉक शॉकर्स हैं वाइट कलर के के जो देखने में काफ़ी अच्छे हैं। और जो इसका चेन सेटअप है, ओपन चेन सेटअप है, तो आपको हर वन थाउजेंड किलोमीटर के बाद चेन को क्लीन करना पड़ेगा। लेकिन ओपन चेन सिस्टम होने से ये फ़ायदा होता है कि आप ईजिली इसको क्लीन कर सकते हैं। बात करें मीटर कंसोल की, तो meter console fully digital meter console है और मीटर कंसोल काफ़ी बड़ा सा है, देखने में बिल्कुल भी प्रॉब्लम नहीं होगी। चाहे आपका ओडोमीटर हो, आपका इसमें चाहे स्पीडोमीटर हो, चाहे फ्यूल गेज हो, चाहे टैकोमीटर हो, सारी चीज़ें आपको डिजिटल मिल जाती है। Low fuel indicator, low oil indicator, आपका शिफ्ट लाइट, किल स्विच और क्लॉक वगैरह सारी चीज़ें मिल जाती है। टी एफ टी डिस्प्ले है, डिस्प्ले की जो ब्राइटनेस है काफ़ी अच्छी है। और जो हैंडल बार है, क्लिप ऑन हैंडल बार है, एडजस्टेबल हैंडल बार है, आप एडजस्ट कर सकते हैं इस हैंडल बार को। यहाँ पे आपका इंजन किल स्विच का बटन है और इंजन स्टार्ट का बटन है। यहाँ पे low beam, high beam indicators और हॉर्न के स्विचेज हैं। स्विचेस की क्वालिटी एज यूजुअल के टी एम की हमेशा से ही अच्छी होती है। अब बढ़ते हैं आगे की तरफ। अब बात करते हैं इसकी वारंटी की। कंपनी इसमें आपको दो साल और तीस हज़ार किलोमीटर की वारंटी देती है। अब बात कर लेते हैं इसकी सीटिंग की। सीट में सबसे जो मेजर चेंज हुआ है, जो सीट की जो कुशनिंग है, जो पैडिंग है कंपनी ने, वो पूरी की पूरी चेंज करी है, जिससे कि प्लेन के लिए काफ़ी कंफर्टेबल हो गई है बाइक। साथ ही साथ जो राइडर है उसके लिए तो ये शुरू से थी ही। आपको मैं ये बताता हूँ कि इसमें आप पिलियन के लिए बैठाने में अभी भी प्रॉब्लम है, चाहे आपके मदर या वाइफ हो, कोई भी लेडीज़ हो, उसको बैठाने में प्रॉब्लम है, क्योंकि एक स्पोर्ट्स फुल फेयर्ड बाइक है तो स्पोर्ट्स बाइक में वैसे भी प्रॉब्लम होती है। वहीं पर ही पीछे ब्लैक कलर के आपके पिलियन के लिए ग्रैब रेल दे रखी है पकड़ने के लिए, फुट रेस्ट दे रखी है और साड़ी गार्ड कंपनी ने लगा रखा है। बैक साइड में आप रेयर में देखेंगे तो ये टायर हगर दे रखा है बड़ा सा, और यहाँ पे आपका साड़ी गार्ड है देखने में। अब आप बात कर लेते हैं रियर व्यू की, तो रियर में आपको एलईडी टेल लाइट मिल जाती है, जो कि न्यू न्यू मतलब डिज़ाइन है इस बाइक का, पहले ऐसी नहीं आती थी। और वहीं पे आपके एलईडी इंडिकेटर्स हैं, नंबर प्लेट लगाने की जगह दे रखी है और साथ ही साथ रिफ्लेक्टर दे रखे हैं। बात कर लेते हैं कर्ब्स वेट की, तो इसका 160 के जी कर्व वेट है। जब टैंक खाली है, जब टैंक भर जाएगा तो टैंक वेट और बढ़ जाएगा। उससे ये अच्छा होता है कि जो हाईवे वगैरह पे बाइक आपकी स्टेबल होकर चिपक के चलती है। व्हील बेस तेरह सौ इकतालीस एम एम है, ग्राउंड क्लियरेंस एक सौ अट्ठावन एम एम है बाइक की, सीट हाइट आठ सौ चौबीस एम एम है। ओवरऑल बाइक 200 सीसी के अंदर एक full fairing bike, sports bike अगर आप देख रहे हैं फेयरिंग बाइक, तो इससे अच्छी बाइक कोई है नहीं इस टाइम पे, जो कि आपकी आई कैचिंग हो, रोड प्रेजेंस जिसकी सब अच्छी हो। आप अगर रोड पे लेके इस बाइक को चलेंगे, आप अगर लाल रेड लाइट वगैरह पर रुकते हैं, तो इतना मैं जानता हूँ कि सब लोग आपकी बाइक मुड़ के ज़रूर देखेंगे। और जो पावर परफॉर्मेंस इस बाइक की बहुत ही ज़बरदस्त है।
ओवरऑल मुझे लगता है कि आपको ये वीडियो काफ़ी अच्छी लगी होगी। अगर आपके कोई डाउट रह जाते हैं इस बाइक से रिलेटेड या फिर किसी और बाइक से रिलेटेड तो आप मुझे कमेंट कर देना, मैं उनके आंसर आपको ज़रूर करूँगा। अगर वीडियो यहाँ तक देखी है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें और अभी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें। मिलते हैं ऐसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए कीप राइडिंग, सेफ राइडिंग, हमेशा हेलमेट पहनना जब भी बाइक मिलाए चलाते हैं। Bye bye.